सुप्रभात एवं जय हिंद बच्चों, मैं कृपानंद मिश्र आप सभी बच्चों का अपने ऑनलाइन क्लास में हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत करता हूं। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप लोग को विदित है कि अब तक हम लोगों ने स्पर्श भाग एक पुस्तक जो कि हिंदी का है, इसमें से हम लोगों ने पढ़ लिया। ये चैप्टर जो है, पहला चैप्टर हम लोगों ने पढ़ा, ये दुख का अधिकार है ना, दुख का अधिकार हम लोगों ने पढ़ लिया। और पद जो है रैदास जी का पद, तो दो चैप्टर हम लोगों ने पढ़ लिया। पहला रैदास जी का हम लोग पद पढ़े थे, अब कैसे छूटे राम नाम और ऐसी लाल तुझ बिन कौन करे, दो चैप्टर हम लोग पढ़ लिया। और इसके बाद जो बचा है वो आपका है कीचड़ का काव्य है Kaka kalelkar जी का, और गिल्लू है संचयन जो दूसरा पुस्तक है उसका महादेवी जी का। और इसके बाद हम लोग व्याकरण में पढ़ेंगे वर्ण विच्छेद, और इसके बाद वर्ण विच्छेद में हम लोग अनुस्वार, अनुनासिक, नुक्ता, चित्रलेखन, अनुच्छेद लेखन, अनुच्छेद लेखन में प्रातः कालीन भ्रमण और इसके बाद ग्लोबल वार्मिंग के विषय में हम लोग पढ़ेंगे, पत्र लेखन पढ़ेंगे, अपठित गद्यांश और एलसी का अभ्यास हम लोग अभ्यास करेंगे। तो मार्च, अप्रैल, मई जो चालीस दिन अभी अब अप्रैल चल रहा है और दो चैप्टर अब तक ख़त्म हो गया, तो इसका आप लोग खूब अच्छी तरह से अभ्यास करिए। अब हम आप लोग को बताएंगे कीचड़ का काव्य। कीचड़ के काव्य में Kaka kalelkar जी के बारे में अब हम लोग देखेंगे सबसे पहले, ठीक ना। Kaka kalelkar जी को हम लोग देखेंगे। तो Kaka kalelkar जी के बारे में हम लोग देखेंगे, देखेंगे Kaka kalelkar जी। तो Kaka kalelkar का जन्म महाराष्ट्र के सतारा नगर में सन 1885 में हुआ। Kaka kalelkar जी का जन्म महाराष्ट्र के सतारा नगर में सन 1885 में हुआ। काका की मातृभाषा मराठी थी। उन्हें गुजराती, हिंदी, बंगला और अंग्रेजी का भी अच्छा ज्ञान था। गांधी जी के साथ राष्ट्रभाषा प्रचार में जुड़ने के बाद काका हिंदी में लेखन करने लगे। आज़ादी के बाद काका जीवन भर गांधी जी के विचार और साहित्य के प्रचार प्रसार में जुटे रहे। चूँकि Kaka kalelkar जी का जो जन्म है अट्ठारह सौ पचासी में हुआ था और मृत्यु जो है उन्नीस सौ बयासी में। तो गांधी जी का भी पदार्पण आप लोग जानते हैं कि उन्नीस सौ सत्रह, उन्नीस सौ सत्रह से जो चंपारण आंदोलन था, उसी समय से शुरू हुआ है। तो गांधी जी ने भारत को आज़ाद कराने के लिए बहुत संघर्ष किए हैं, है ना? बहुत उनका योगदान है महात्मा गांधी जी का। और उनके विचारों से Kaka kalelkar जी बहुत प्रभावित थे और उनके विचारों का बहुत इन्होंने भारत देश में प्रचार प्रसार किया है। महात्मा गांधी के अनन्य अनुयायियों में विनोबा भावे, सीमांत गांधी, अब्दुल गफ्फार खां और Kaka kalelkar समान रूप से याद किए जाते हैं। नई दिल्ली में गांधी संग्रहालय के निकट सन्निधि में काका के जीवन से जुड़ी बहुत सी वस्तुएँ और उनका साहित्य आज भी देखा जा सकता है। देश के प्रायः कोने कोने में यायावर की तरह भ्रमण करने वाले काका को चर्चित कृतियाँ हैं। यायावर मतलब होता है ऐसे लोग जो एक जगह पर नहीं रहे। और वास्तव में जो योगी होता है, है ना, बोला जाता है कि रमता योगी बहता पानी। जो योगी होता है, जो साधु होता है, जिसके मन में देश कल्याण की भावना होती है, जिसके मन में परोपकार की भावना होती है, जो समाज के लिए कुछ करना चाहते हैं, वो एक जगह पर निर्भर नहीं रहते, वो एक जगह नहीं रह सकते, वो घूमते रहते हैं। और जहाँ जिस लोगों को, को उनकी आवश्यकता पड़ती है, वे वहाँ पहुँच जाते हैं। तो देश के प्रायः कोने कोने में यायावर की तरह भ्रमण करने वा, वाले काका की चर्चित कृतियाँ हैं। हिमालयो प्रवास, हिमालयनो प्रवास, लोकमाता यात्रा वृत्तांत है। स्मरण यात्रा संस्मरण, धर्मोदय, आत्मचरित्र, जीवननी, आनंद अवरनावर निबंध संग्रह। काका ने कई वर्षों तक मंगल प्रभात पत्र का संपादन भी किया। काका ने लेखक लेखन की भाषा ले, काका के लेखन की भाषा सरल, सरस, ओजस्वी और सारगर्भित है। विचारपूर्ण निबंध हो या यात्रा संस्मरण, सभी विषयों की तर्कपूर्ण व्याख्या काका की लेखन शैली की विशेषता रही है। एक हिंदी तरभाषी लेखक द्वारा मूलतः हिंदी में लिखे इस ललित निबंध कीचड़ का काव्य में काका ने कीचड़ की उपयोगिता का काव्यात्मक शैली में बखान किया है। इस पाठ में जो Kaka kalelkar जी द्वारा रचित है, जिसको हम लोग पढ़ेंगे, जो पाठ का नाम है कीचड़ का काव्य, इसका इन्होंने बहुत मार्मिक वर्णन किया है और कीचड़ की क्या महत्ता होती है उसके बारे में इन्होंने बहुत ही अच्छे तरह से अच्छी तरह से वर्णन किया है।
काका कहते हैं कि हमें कीचड़ के गंदे पर पर नहीं, अपितु तो उसकी मानवता और पशुता तक के जीवन में उपयोगिता पर ध्यान देना चाहिए। उत्तर पूर्वी राज्यों में सबसे ज़्यादा पैदा होने वाली धान की फसल कीचड़ में ही उग पाती है। कीचड़ न होता तो क्या क्या न होता, मानव और पशु किन नियामतों से वंचित रह जाते। इसकी एक बानगी यह निबंध बखूबी दर्शाता है। कीचड़ ही नहीं सरदेह है, यह लेखक ही नहीं पाठक भी स्वीकारता है, है ना। तो Kaka kalelkar जी के बारे में हमने बताया आप लोग को। आप लोग भी बुक डाउनलोड कर ही लिए होंगे सीबीएसई बोर्ड का स्पर्श भाग एक। Kaka kalelkar जी के बारे में एक बार दो बार अच्छी तरह से रीडिंग आज करेंगे, है ना। फिर इसके बाद अगले वीडियो में हम Kaka kalelkar जी द्वारा रचित कीचड़ का काव्य जो पाठ है उसकी विस्तृत व्याख्या करेंगे। आप लोग इसको बहुत अच्छे से पढ़िएगा, है ना। और हम व्याख्या करें उससे पहले आप लोग चैप्टर को एक बार दो बार पढ़ लें, जिससे कि पढ़ाते समय आप लोग को अच्छी तरह से समझ में आए, है ना। क्योंकि जो पहले पढ़ लेता है उसको पाठ अच्छी तरह से समझ में आता है, है ना। तो आप लोग पढ़ेंगे इसी आशा और विश्वास के साथ हम फिर दूसरे वीडियो में Kaka kalelkar जी द्वारा रचित कीचड़ का काव्य को लेकर आएंगे, ठीक है ना। धन्यवाद।